हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। मैं नीरज आप सभी भावी शिक्षकों का स्वागत अभिनंदन करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम पर्यावरण pedagogy के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के आए हैं और साथियों ये प्रश्न आपके ऐसे हैं जो कि मैंने तैयार किए हैं सीधे आपके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, ठीक है। और एनसीईआरटी से ये प्रश्न जो है मैंने उठाए हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आज आपके लिए एग्जाम की फीलिंग इन प्रश्नों को देख करके हो जाएगी, ठीक है। तो साथियों अपनी वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी दबा देंगे, ठीक है साथियों। और ये मैटर पीडीएफ फॉर्मेट में प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, ठीक है। देख लेते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न को। गाइस हमारा नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि पहला प्रश्न है जो कि हमारा पर्यावरण अध्ययन में एक अच्छे गृह कार्य का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए, ये आपके लिए बताना है। क्या पुनरावृत्ति और प्रबलीकरण प्रदान करना, बी है आपके सामने विस्तारित अधिगम के लिए चुनौतियां प्रदान करना, और सी है समय का सदुपयोग करना, और डी है उपरोक्त सभी। तो कमेंट करेंगे सभी भाई बहन एक बार राइट आंसर को, और इसके लिए कमेंट भी करेंगे कि आवाज़ वगैरह आपको क्लियर आ रही है। सभी भाई बहन यस भेजें पहले, और फिर इसका जो है करेक्ट आंसर भी सेंड करेंगे, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। तो साथियों देख लेते हैं अपने अपने जो है आंसर के लिए क्या हो जाएगा हमारा आंसर, पुनरावृत्ति और प्रबलीकरण प्रदान करना। साथ ही पुनरावृत्ति जो शब्द है ये निगेटिव है, ठीक है। फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं pedagogy में आप जो प्रश्न लगाते कैसे हैं, तो आप लगाएंगे अगर नेगेटिव पॉइंट आपके लिए दिखे तो आप तुरंत ही कट कर दें उसके लिए। पुनरावृत्ति कैसे नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि इससे बच्चे अगर बार बार जो है रिवीजन करते हैं तो उनके लिए यानी रटने की आदत सी हो जाती है ना, तो ये पुनरावृत्ति ये नेगेटिव वर्ड होता है, ठीक है। विस्तारित अधिगम के लिए चुनौतियां प्रदान करना बिल्कुल सही है ना, बी ऑप्शन। अब जब पहला गलत है तो डी भी नहीं हो सकता, और समय के सदुपयोग का यहाँ पर जो है ये ज़्यादा प्रभावी विकल्प नहीं है, कौन सा, सी। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। देख लेते हैं एक बार अपने नेक्स्ट प्रश्न को, क्या है हमारा नेक्स्ट प्रश्न। देखते हैं शिक्षार्थियों में जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए निम्न तकनीकों या विधियों में से क्या किया जा सकता है, यानी कौन सी तकनीक या विधि लगाएं जिससे बच्चे में जिज्ञासा उत्पन्न हो जाए। बताइए क्या प्रश्नोत्तर या तकनीकी विधि का प्रयोग करेंगे आप, या पोर्टफोलियो का उपयोग करेंगे, या फिर कहानी विधि का उपयोग करेंगे, या फिर आप अवलोकन तकनीक का उपयोग करेंगे। कमेंट करेंगे सभी भाई बहन एक बार राइट आंसर के लिए, ठीक है। साथियों धुआंधार तरीके से हम आज प्रैक्टिस करेंगे, मैं आपका बिल्कुल भी टाइम खराब नहीं करूंगा क्योंकि आपका एग्जाम जो है काफ़ी नज़दीक है, है ना, पाँच जुलाई काफ़ी नज़दीक आने वाली है, ठीक है। तो क्या है, जिज्ञासा हम उत्पन्न करते हैं तो क्या करते हैं बच्चों में, हम अगर बच्चा हमसे प्रश्न करेगा तो इसका मतलब क्या है, बच्चे में जिज्ञासा सीखने के प्रति सीधा सीधा है, है ना। तो ए ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट हो गया, ठीक है। पोर्टफोलियो में क्या होता है, बच्चा स्वयं अपना आकलन करता है। कहानी विधि ज़्यादा बढ़िया विधि नहीं होता क्योंकि इसमें जो है बच्चा निष्क्रिय रहता है, जो कि एनसीएफ 2005 हमारा है वो इसके लिए मना करता है, ठीक है। और अवलोकन में क्या होता है, हम बच्चों का अवलोकन करते हैं, लेकिन यहाँ पर जिज्ञासा का कोई मतलब नहीं उठता, ठीक है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट हो गया, ठीक है। देखते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न के लिए क्या है, पर्यावरण अध्ययन में रोल प्ले यानी क्या है, भूमिका निर्वाह, है ना, आयोजित करने का मुख्य उद्देश्य क्या है।
अधिगम की प्रक्रिया में एक रास्ता को तोड़ना, बी है अधिगम की प्रक्रिया में विद्यार्थियों की सक्रियता को सुनिश्चित करना, सी है विद्यार्थियों में सामाजिक कुशलता को विकसित करना, और डी है आपके सामने क्या तो विद्यार्थियों के बस्ते का बोझ कम करना। कमेंट करेंगे एक बार सभी भाई बहन राइट आंसर के लिए, ठीक है। अब देखिए मैं देखता हूँ, बताता हूँ आपके लिए आप pedagogy में आखिर प्रश्न लगाएंगे कैसे, ठीक है। तो पहले आप ऑप्शन की नेगलेक्ट करेंगे, ठीक है। अधिगम की प्रक्रिया को में एक रास्ता को तोड़ना बिल्कुल गलत, इससे यानी रोल प्ले से कौन सी एक रास्ता टूट जाएगी, है ना, बिल्कुल गलत। अधिगम की प्रक्रिया में विद्यार्थियों की सक्रियता को सुनिश्चित करना। अब सक्रियता का मतलब क्या होता है साथियों, यानी बच्चा क्रिएटिव रहे, बच्चा खुद करके सीखे। तो सबसे प्रभावी ऑप्शन आपके सामने बी है, जो कि सकारात्मक है और सबसे बड़ा भी है, है ना। तो ट्रिक क्या होती है, सबसे बड़ा और सबसे जो जो है प्रभावी ऑप्शन होता है उसके लिए हम लगाते हैं। विद्यार्थियों में सामाजिक कुशलता, ये नहीं साथियों, ये किससे होता है, समूह विधि से, है ना। तो ये साथियों यहाँ पर कौन सा हो गया हमारा बी ऑप्शन राइट हो गया। बस्ते के बोझ से भी कुछ भी यहाँ पर लेना देना नहीं है, ठीक है। तो देख लेते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न को गाइज, क्या है हमारा नेक्स्ट प्रश्न। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा पाँच के शिक्षक अनुराग जैन, कौन से शिक्षक हैं, अनुराग जैन, ठीक है। अपने विद्यार्थियों से कहते हैं कि सोचो और बताओ, अगर एक महीने तक बिजली ना हो तो क्या होगा। इस प्रश्न में निहित उद्देश्य जो है अनुराग जैन का, वो क्या है आपके लिए यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो कमेंट करेंगे एक बार राइट आंसर के लिए, क्या वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझने के लिए बच्चों में कल्पनाशीलता एवं सोचने की कुशलता का विकास करना, ये कहना चाह रहे हैं अनुराग जैन, या फिर बिजली के उचित एवं न्यायसंगत उपयोग पर बल देना, सी छात्रों को बिजली के स्रोतों के विषय में जानकारी देना, और डी है उपरोक्त सभी। तो कमेंट करेंगे सभी भाई बहन एक बार राइट आंसर के लिए, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए, वास्तविक जीवन सबसे प्रभावी है, यानी बच्चा जो है खुद अपनी दैनिक क्रियाओं से संबंधित करके अगर अपना जो है अधिगम करता है तो वो सबसे प्रभावी अधिगम माना जाता है, ठीक है। और कल्पना शक्ति, सोचना है ना, कहीं ना कहीं माइंड चलाएगा, ठीक है। तो सीधा आपका ऑप्शन ए ही यहाँ पर राइट है, है ना, बिल्कुल भी आपको संशय करने की जरूरत नहीं है। बिजली के उचित एवं न्यायसंगत उपयोग, तो ये जो है उच्च लेवल की बात हो गई, ठीक है। और अब साथ ही उपरोक्त सभी भी नहीं होगा, है ना। और छात्रों को बिजली के स्रोतों के विषय में जानकारी देना, ये भी साथियों नहीं है। यहाँ पर सीधा सीधा ऑप्शन आपका ए राइट आंसर है, ठीक है। देख लेते हैं अपने हम नेक्स्ट प्रश्न के लिए। फ्रेंड्स रैपिड टेस्ट आज हम करेंगे, यहाँ पर मैं आपका बिल्कुल भी टाइम खराब नहीं करूँगा, ठीक है। देखते हैं साथियों क्या है हमारा प्रश्न। छात्रा की, ये है साथियों यहाँ से, ठीक है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन क्या है, यहाँ की प्रमुख वनस्पति खजूर है। दूसरा है, यहाँ पानी पेट्रोल से महंगा है। तीसरा है, यहाँ की मुद्रा दिरहम है। और चौथा है, यहाँ संयुक्त, संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है। उपरोक्त कथन किस शहर के विषय में हैं, ठीक है। यानी कौन सा वो शहर है जिसकी ये विशेषताएं हैं, आपको बताना है कि अबू धाबी है, दुबई है, कतर है, या फिर आपका खार्तूम है। बताएंगे एक बार साथियों।
तो साथियों ये खजूर जो है ये पाया जाता है आपका रेगिस्तानी क्षेत्रों में। अब रेगिस्तानी क्षेत्र कहाँ पर है बताएंगे एक बार, ठीक है। और राजधानी है वो जगह, वो जगह किसकी है? संयुक्त राष्ट्र अमीर, अमीरात की राजधानी भी है। तो क्या है वो सीधा सीधा आबू, आबू धाबी आपके सामने राइट आंसर भी रखा है। और यहाँ पर जो पेट्रोल है वो पानी से महंगा भी है, ठीक है। तो आबू धाबी शहर के विषय में ये जो है बता रहे हैं, जो कि क्या है, कैपिटल भी है कहाँ की, संयुक्त राष्ट्र अमीर, अमीरात की। और इसकी मुद्रा क्या है, तो दिरहम, ठीक है। तो साथियों यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो गया। गाइज अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न की तरफ, ठीक है। हाथियों के विषय में असत्य कथन को आपको जो है छांटना है, ठीक है। हाथियों के विषय में जो असत्य कथन है उसके लिए आपको छांटना है। क्या हो जाएगा देख लेते हैं। हाथियों के विषय में असत्य कथन है ना, हाथी अपने शरीर को ठंडक देने के लिए गंदले पानी में खेलते हैं, बिल्कुल सही है फ्रेंड्स ये कथन है ना। गन, यार ये साथियों ये जो हाथी होते हैं इनकी चमड़ी थोड़ी सी कैसी होती है, मोटी होती है, है ना। तो ये उसको ठंडक देने के लिए कीचड़ वाले पानी में खेलती हैं, है ना। हाथी शाकाहारी होते हैं, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये साथियों क्या है, एक दिन में, एक दिन में सौ किलो पत्तियां जो है हाथी खा सकता है, है ना। और हाथी दो से चार घंटे सोते हैं, बिल्कुल ही राइट है फ्रेंड्स ये भी, ठीक है। और डी ऑप्शन है तीन महीने के हाथी के बच्चे का वजन लगभग पचास किलोग्राम होता है, जो कि गलत है, क्योंकि तीन महीने का जो हाथी के वजन होता है बच्चे का वो आपका कितना होता है, दो कुंटल, ठीक है, दो सौ किलोग्राम, ठीक है, दो सौ किलोग्राम का बच्चा होता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन यानी असत्य कौन सा हो गया, तो असत्य हो गया आपका डी, ठीक है। फ्रेंड्स ये जितने भी जानवर हैं यहाँ से आपको एक प्रश्न सौ परसेंट देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये जानवर वाली वीडियो मैंने आपके लिए करा रखी है CTET के लिए, है ना। तो आपने अगर नहीं देखा तो उसे आप एक बार देख जरूर लें, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है हमारा, लिंग हु फेन क्या है, ठीक है, ये बताना है। एक यात्री का नाम है, या फिर एक भोजन का नाम है, एक जगह का नाम है, या फिर एक जानवर का नाम है, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, आप इसके लिए नोट कर लें और कमेंट करें एक बार राइट आंसर के लिए। तो क्या हो जाएगा, क्या यात्री का नाम है, बिल्कुल गलत। ये साथियों क्या है, एक भोजन का नाम है, यानी कि जो सांप का भोजन होता है, सांप का मांस होता है, वो उसी के लिए हम क्या बोलते हैं, लिंग हु फेन बोलते हैं। और ये साथियों कहाँ पर, तो हांगकांग में खाया जाता है, ठीक है। हांगकांग आप इसका ध्यान रखेंगे, ये प्रश्न भी आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो उसी का रूप है ये दूसरा प्रश्न, ठीक है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जो हमारा CTET होता है ना, उसमें प्रश्न तो रिपीट नहीं होते हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट रिपीट ज़्यादा होते हैं, ठीक है। यहाँ से जो प्रश्न आपके दिख रहे हैं, यहाँ से ये प्रश्न या फिर इसी की तरह का प्रश्न आपको सीधा एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो साथियों विश्वास करिएगा थोड़ा सा, क्योंकि हमें तो आप पे पूरा विश्वास है, हमें अपने एक एक भाई एक एक बहन पर पूरा विश्वास है, लेकिन थोड़ा विश्वास आपके लिए भी हम पर करना होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है, डोंगा एक प्रकार का आश्रय स्थल है, है ना, यह पाया जाता है कहाँ पर, क्या जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, केरल में या फिर राजस्थान में। कमेंट करेंगे एक बार राइट आंसर के लिए। क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर राइट आंसर।
तो साथियों ये डोंगा प्रकार के जो आश्रय यानी घर होते हैं ये कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं आपके सीधे सीधे जम्मू कश्मीर में, ठीक है। और साथियों ये कैसे होते हैं? तो इन, इन घरों में कई कई जो है अलग अलग कमरे होते हैं, है ना। कहाँ पर पाए जाते हैं ये? आपके जम्मू कश्मीर में जो है ये पाए जाते हैं। किसके? डोंगा एक प्रकार का जो आश्रय है, है ना। हिमाचल प्रदेश गलत, केरल गलत और राजस्थान गलत, ठीक है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन आपका राइट हो गया। देख लेते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न को, क्या है? निम्न में से किन पक्षियों की दृष्टि मनुष्य से चार गुना ज़्यादा होती है, ठीक है। अब साथ ही इसी तरीके का प्रश्न जो है आपका हर बार पूछा जाता है, है ना। क्या चील की होती है या फिर गिद्ध की होती है, कौवे की होती है या फिर ये भी दोनों? कमेंट करेंगे साथ ही एक बार राइट आंसर के लिए, ठीक है। और सभी भाई बहन क्या है, प्रश्न नंबर के साथ ऑप्शन लिखेंगे, है ना, जिससे मुझे स्पष्ट हो जाए कि सभी भाई बहन कैसे आंसर दे रहे हैं, यानी कौन से प्रश्न का आंसर है, ठीक है। तो साथ ही ये जो चील और ये गिद्ध होते हैं, इनकी जो दृष्टि होती है वो मनुष्य से चार गुना होती है, है ना। और इसमें एक बाज भी आपके लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा, ए बी दोनों वाला, ठीक है। सी यानी कि जो कौवा है उसकी नज़र चार गुना नहीं होती है, ठीक है। अब हम देखते हैं फ्रेंड्स अपने नेक्स्ट प्रश्न को, क्या है हमारा नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर टेन। पुरुषोत्तम एक बार रेगिस्तान उद्यान में घूमने गया, उसने वहां देखा कि पौधे कटीले हैं, उनमें पत्तियां ना के बराबर हैं, है ना। मरुद्भिद पौधों जो रेगिस्तान पौधे हैं जैसे कैक्टस में प्रकाश संश्लेषण या जिस यानी भोजन का निर्माण किस भाग में होता है? क्या कांटों में होता है, तनों में होता है, जड़ में होता है या फिर किसी भी भाग में नहीं होता है? तो एक बार कमेंट करेंगे साथियों राइट आंसर के लिए, ठीक है। तो साथियों आपको पता होगा रेगिस्तानी ओंक वगैरह ये वृक्ष होते हैं ना, वो भी यहाँ आपके जो राजस्थान है हमारा वहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर साथियों जो आपका कैक्टस होता है ना, इसकी साथियों क्या तने में जो प्रकाश संश्लेषण होता है, क्योंकि इस पर पत्तियाँ ज़्यादा नहीं होती हैं, कांटों में प्रकाश संश्लेषण नहीं होता, जड़ में तो हो ही नहीं सकता क्योंकि ये मिट्टी के अंदर है, और किसी भाग में नहीं तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि सभी पौधे जो है, जो हरे पौधे हैं वो प्रकाश संश्लेषण क्रिया करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका राइट हो गया। फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इनका जो है स्क्रीनशॉट लेकर भी रख लें जिससे आपको स्पष्ट हो जाएगा, ठीक है। मलेरिया के विषय में कौन सा कथन सत्य है ये आपके लिए बताना है, ठीक है। मलेरिया के विषय में कौन सा कथन सत्य है? यह मादा एनोफिलिस मच्छर से फैलता है, क्या सही है? और साथ ही यहाँ पर आप तीन नंबर और जोड़ लें पहले, ठीक है। इसकी दवाई सिनकोना पेड़ से पेड़ की छाल से बनती है, या फिर आपका तीसरा है, ये आपका तीसरा कथन क्या कह रहा है, इसमें कंपकपी के साथ बुखार आता है। और चौथा है इसके टीके की खोज एडवर्ड जेनर ने की थी। तो कमेंट करेंगे एक बार राइट आंसर के लिए, कूट आपके सामने है, यानी कौन कौन से कथन सत्य हैं वो आपको बताने हैं, ठीक है।
तो जो आपका पहला कथन है बिल्कुल ही सही है, क्योंकि यह एक मादा इन्फ्लुएंजा मच्छर से फैलता है, ठीक है। और इसकी दवाई जो है सुनकोना के पेड़ से प्राप्त की जाती है, जो कि कड़वी होती है, है ना। और उसके लिए क्या बोलते हैं हम, कुनैन बोलते हैं। फ्रेंड्स इस मलेरिया से प्रश्न आपका पिछली बार पूछा गया है ना, तो आप जो है यहाँ से जो भी प्रश्न हैं आपके सामने उनके लिए आप रिवाइज कर लेंगे, ठीक है। तो क्या है हमारा तीसरा ऑप्शन, क्या है, कंपकपी के साथ बुखार आता है, ये भी सही है, लेकिन इसकी टीके की खोज जो है इन्होंने नहीं की थी, किन्ने, एडवर्ड जेनर ने, तो बिल्कुल ये गलत है, ठीक है। यानी आपका वन टू थ्री ये आपके सही कथन है, ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठीक है। देख लेते हैं फ्रेंड्स अपने नेक्स्ट प्रश्न को, क्या है हमारा नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से किस राज्य की सीमा उत्तर प्रदेश से नहीं लगती है ना। उत्तर प्रदेश से कौन से राज्य की सीमा नहीं लगती बताना है आपको, क्या मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा या फिर गुजरात। तो कमेंट करेंगे साथियों एक बार राइट आंसर के लिए। ऐसे ही प्रश्न साथियों आपके CTET में पूछे जाना है, ये आप जो है मेरी बात को ध्यान रख लें और जो है थोड़ा विश्वास करके आप जो है स्टडी करते रहें, ठीक है। तो साथियों क्या गुजरात है वो? हाँ बिल्कुल गुजरात है। गुजरात की सीमा जो है उत्तर प्रदेश से नहीं लगती है, हरियाणा की लगती है, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश की सीमा जो है उत्तर प्रदेश से लगती है, ठीक है। तो कमेंट कर दिया होगा आपने राइट आंसर के लिए। अब जो है प्रश्न नंबर तेरह को आप जो है कमेंट करेंगे राइट आंसर के लिए, ठीक है। क्या है प्रश्न नंबर तेरह, हमारे दोस्त पक्षी एक प्रकरण है, है ना, एक पाठ है हमारे दोस्त पक्षी। प्रकरण पढ़ाते समय कृति किशोरों को बहुबुद्धि वाले शिक्षार्थियों की विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए निम्न में से कौन सी पद्धति अपनानी चाहिए। पहला ऑप्शन आपके सामने पक्षियों पर आधारित वृत्तचित्र दिखाना, बी है पक्षियों के चार्ट दिखाकर उनका वर्णन करना, सी है बच्चों को नज़दीकी पार्क में ले जाना चाहिए और पक्षियों का अवलोकन करने के लिए कहना चाहिए। तो कमेंट करेंगे, डी है आपका उपरोक्त सभी, ठीक है। फ्रेंड्स कमेंट करेंगे एक बार राइट आंसर के लिए, क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी सभी ऑप्शन जो हैं सही हैं। पक्षियों पर आधारित चित्र दिखाएंगे जिससे बच्चों की जो एक कॉन्सेप्ट बनेगी कि पक्षी कैसे होते हैं ना। चार्ट दिखाएंगे उससे ही बच्चे जो वर्ण उसका और वर्णन करेंगे आप तो बच्चे विभिन्न जानवरों के बारे में जो है जान जाएंगे, है ना। और क्या है, नज़दीकी पार्क में ले जाएंगे, ये तो बिल्कुल ही यानी बिल्कुल ही सही विधि है। इससे क्या है, बच्चा खुद अपने अनुभव से सीखेगा, है ना, और पक्षियों का अवलोकन करने के लिए उनसे कहेंगे, बिल्कुल ही सही है ना। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो गया। हम देखते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न के लिए गाइज, क्या है हमारा गाइज नेक्स्ट प्रश्न, कि किसी प्रश्न पत्र को बनाने का प्रथम चरण कौन सा होता है, ये आपके लिए बताना है, ठीक है। क्या रूपरेखा डिजाइन तैयार करना, ब्लू प्रिंट तैयार करना, प्रश्न लिखना या फिर प्रश्न पत्र का संपादन करना। यानी प्रथम चरण पर आप जो प्रश्न पत्र बनाते समय क्या करोगे, कमेंट करेंगे एक बार सभी भाई बहन राइट आंसर के लिए प्रश्न नंबर फोर्टी के लिए, है ना।
क्या हो जाएगा प्रश्न नंबर फोर्टीन का साथियों राइट आंसर? क्या रूपरेखा डिजाइन तैयार करना? बिल्कुल ही सही साथियों, रूपरेखा हम जो सबसे पहले तैयार करते हैं, उसके बाद जो है यानी प्रश्न के लिए हम बच्चों के सिलेबस और बच्चों का मानसिक स्तर देख करके हम एक पहले रूपरेखा बनाते हैं, एक डिजाइन बनाते हैं ना। फिर ब्लूप्रिंट, ब्लूप्रिंट में क्या होता है कि कौन-कौन से प्रश्न रखनी है, लघु उत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय या फिर मल्टीपल चॉइस, उस तरीके से आप देखते हैं। प्रश्न लिखना यानी प्रश्न को लिए फिर आप लिखेंगे और फिर प्रश्न पत्र का आप संपादन करेंगे, ये चौथे नंबर पर आपका आएगा, ठीक है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट है। फ्रेंड्स ये एक प्रश्न नहीं है, ये चार प्रश्न के बराबर है, अकेला प्रश्न, ठीक है। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन हो गया। हम चलते हैं अब नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। फ्रेंड्स बने रहें साथ में, मैं आपके लिए एक आज ट्रिक भी बताऊंगा जिससे आप जो pedagogy में अच्छी तरीके से प्रश्न को अटैम्प्ट कर सकते हैं, ठीक। क्या है, निम्न में से पर्यावरण शिक्षण का महत्व नहीं है। ऑप्शन ए है पर्यावरण शिक्षण के द्वारा हम पर्यावरण को संतुलित कर सक-, कर सकते हैं। बी है पर्यावरण शिक्षण नागरिक चेतना को बढ़ाती है। सी है पर्यावरण शिक्षक हमें प्रदूषण एवं उससे जनित दुष्प्रभावों के विषय में बताता है। और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बताएंगे एक बार, कमेंट करेंगे राइट आंसर के लिए, ठीक है। पर्यावरण शिक्षण का महत्व जो है नहीं है, नहीं के लिए आप ध्यान रख ले पहले, ठीक है। तो क्या हो जाएगा गाइस यहाँ पर आपका राइट आंसर बताएंगे। पर्यावरण शिक्षण से हमें पर्यावरण को संतुलित रख सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। अगर हम पर्यावरण की नॉलेज ही नहीं तो हम संतुलित कैसे कर पाएंगे। पर्यावरण शिक्षण नागरिकों की चेतना को बढ़ाता है, बिल्कुल सही। पर्यावरण शिक्षण हमें, शिक्षक हमें प्रदूषण एवं उससे जनित जो दुष्प्रभाव है उनके बारे में बताते हैं, बिल्कुल सही है। यानी ये सभी कथन जो सही हैं, इस वजह से आपका डी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। डी ऑप्शन आपको चूज करना होगा, है ना, उपरोक्त में से कोई नहीं। गाइस चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। क्या है हमारा नेक्स्ट प्रश्न कि सहयोगात्मक अध्ययन विधि से बच्चों में क्या विकास होता है, ठीक है। अब देखिए आप सहयोगात्मक, ठीक है, स्वयं करके सीखना हो जाएगा क्या, क्या बी आपका प्रजा, प्रजातांत्रिक भावना हो जाएगा, सी आपका चिंतनशीलता हो जाएगा, डी आपका या फिर संवेदनशीलता हो जाएगा, ठीक है। सहयोगात्मक अध्ययन यानी एक बच्चा दूसरे का जो है सहयोग करे और जो है एक दूसरे से मिलकर सीखें, तो इससे क्या होगा साथियों, स्वयं करके सीखना, ये क्रियाविधि की बात चल रही है यहाँ पर, तो इस ये नहीं होगा आंसर। प्रजातांत्रिक यानी क्या है, बच्चे एक दूसरे की सहानुभूति करेंगे, है ना, प्रजातांत्रिक जो भावना है बच्चों में सहयोगात्मक अध्ययन से विकसित हो जाएगी। बी ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट है। कमेंट कर दिया होगा सभी भाई बहनों ने एक बार राइट आंसर के लिए, है ना। और साथियों देख, देख सकते हैं आप कितने महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ, ठीक है। तो अब चलते हैं गाइज अपने नेक्स्ट प्रश्न के लिए। क्या है, आलू को खाया जाता है कैसे, क्या गूंथ कर भून कर, बी है आपका तलकर भून कर उबाल कर, सी है आपका बेल कर सेंक कर उबाल कर, डी है भिगोकर तलकर। बताएंगे एक बार राइट आंसर के लिए कि आलू कैसे खाया जाता है फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं आलू क्या होता है, आलू एक तना होता है, है ना, और प्याज होती है वो भी आपका एक तना होती है। ये प्रश्न भी आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो आलू हम क्या गूंथ कर खाते हैं? बिल्कुल गलत, गूंथ कर हम नहीं खाते हैं, तल कर खाते हैं, भून कर खाते हैं और उबाल कर खाते हैं, बिल्कुल ही सही बात है, है ना। तो आपका राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, बी ऑप्शन। साथियों जो इजी प्रश्न है उन पर मैं ज़्यादा आपका टाइम खराब नहीं करूँगा और जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है उनके लिए आप ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। क्या है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन क्या, यह वृक्ष रेगिस्तान में पाया जाता है, इसकी लकड़ी में कीड़े नहीं लगते। और तीसरा है, इसकी छाल दवा के रूप में प्रयोग की जाती है, इसकी फलियों की सब्जी बनाई जाती है। उपरोक्त कथन किस वृक्ष के विषय में है, यानी ये विशेषताएं जो आपको दिख रही हैं ये कौन से वृक्ष की हैं, क्या खेजड़ी की हैं, रेगिस्तानी ऊँट की हैं, खजूर की हैं या फिर नागफनी की हैं। फ्रेंड्स मैं यहाँ पर आपका एक मिनट लेना चाहूँगा जिससे मैं आपके लिए स्पष्ट कर चुकूँ, ठीक है। तो साथियों यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाए, कमेंट कर देंगे एक बार। आपका हो जाएगा खेजड़ी यहाँ पर। अब खेजड़ी साथियों कहाँ पर, रेगिस्तान में पाया जाता है, इसकी लकड़ी में कीड़े नहीं लगते और इसकी जो छाल है वो दवा के रूप में प्रयोग की जाती है और फलियां जो है सब्जी बनाने के काम में आती हैं। और ये कहाँ पर पाया जाता है, तो राजस्थान रेगिस्तान में ये जो है पाया जाता है। रेगिस्तानी ऊँट की अगर हम बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाना वृक्ष है, ठीक है। और ये क्या होता है, इसको इसके साथ ही तने में पानी इकट्ठा हो जाता है, जिसके जो है लोग जो है पानी पीने का इसका उपयोग करते हैं, है ना। और इसके लिए पानी की काफ़ी कम आवश्यकता होती है, है ना, राजस्थानी ऊँट के लिए। फ्रेंड्स ये ये जो पेड़ों से संबंधित प्रश्न है वृक्षों से, इसका वीडियो मैंने आपके लिए दे रखा है, ठीक है। तो आपने अगर वीडियो नहीं देखा तो एक बार ज़रूर देख लें, बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने सभी पेड़ों को विस्तृत रूप में आपके लिए समझाया है, ठीक है। पक्षी एक ही वक्त में एक ही चीज़ देख पाते हैं, दो अलग-अलग चीज़ देख पाते हैं, सी कई सारी चीज़ें देख सकते हैं, या फिर एक भी चीज़ नहीं देख पाते हैं। कमेंट करेंगे साथियों एक बार राइट आंसर के लिए, ठीक है। तो साथियों क्या पक्षी एक बार में एक ही चीज़ देख सकते हैं? बिल्कुल गलत। जो पक्षी होते हैं वो एक साथ में दो चीज़ें देख सकते हैं, दो अलग-अलग चीज़ें, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो गया। अब पक्षी संबंधित प्रश्न साथियों आता है कि पक्षी अपनी गर्दन क्यों घुमाते हैं इस तरीके से, तो वहाँ पर आपका जो है ये पक्षी है, ये भी मैंने आपके लिए पढ़ा रखे हैं, ठीक है। तो आप वीडियो के लिए जो मैंने दे रखी है प्ले लिस्ट में जा करके आप देख सकते हैं, ठीक है। और कई सारी चीज़ें देख सकते हैं, गलत है और नहीं देख सकते ये भी गलत है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो गया, ठीक है। अब देखते हैं हम अपने नेक्स्ट प्रश्न जो कि हमारी आज की वीडियो का आखिरी प्रश्न है, ठीक है। क्या है, सुमन पॉल कलकत्ता में रहती हैं, वह भारत के प्रमुख शहरों के भ्रमण पर निकली। कलकत्ता से वह दिल्ली गई, उसके बाद मुंबई और मुंबई से चेन्नई का भ्रमण के पश्चात वह वापस कलकत्ता में आई। उनकी जो यात्रा है वो दिशाएं क्या हैं उनकी यात्रा की, ये आपके लिए कमेंट करके बताना है, ठीक है। क्या पश्चिम में चली वो पहले, अब बताएंगे एक बार, क्या फिर दक्षिण में या पूरब उत्तर है ना, या पूरब पश्चिम उत्तर और दक्षिण हो जाएगा, या फिर आपका हो जाएगा उत्तर दक्षिण पूरब और पश्चिम, या फिर हो जाएगा आपका दक्षिण उत्तर पश्चिम और पूरब। तो कमेंट करेंगे एक बार राइट आंसर के लिए।
और इसका साथियों आपको जो कमेंट बॉक्स में राइट आंसर लिखना है, ठीक है, ध्यान करके आप जो है इसका राइट आंसर बताएंगे। अब हम अपनी वीडियो को बस यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद करते हैं गाइस आपके लिए यहाँ पर काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। एग्जाम वाली फीलिंग वाले ये जो है आपके प्रश्न थे जो सीधे मैंने आपको एनसीईआरटी से दिए थे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।